20 नवंबर को महाराष्ट्र के 288 विधानसभा सीटों पर चुनाव होने हैं। इस बार का चुनाव काफी दिलचस्प है। हर पार्टी ने अपनी कमर कस ली है। चुनाव दिलचस्प इसलिए भी है क्योंकि Shiv Sena के विभाजन के बाद यह पहला मौका होगा जब असली Shiv Sena और नकली Shiv Sena कौन है, इसका फैसला महाराष्ट्र की और मुंबई की जनता करेगी। जिस सीट पर हर किसी की नज़र है वो है मुंबई के वरळी का ये सीट, जहां के जम्भोरी मैदान के बाहर हम मौजूद हैं। जम्भोरी मैदान यहां के राजनीति का केंद्र माना जाता है, इसलिए हम यहीं से यहां की ग्राउंड रिपोर्ट की शुरुआत कर रहे हैं। आपको बता दें कि वरळी से पहले ही जो विधायक हैं वो Uddhav Thackeray के बेटे Aditya Thackeray हैं और इस बार उनको टक्कर देने के लिए एकनाथ शिंदे ने भी एक मजबूत कैंडिडेट को उतारा है। वो हैं पूर्व केंद्रीय मंत्री मिलिंद देवरा, जो कि यहां से पहले लोकसभा चुनाव जीत चुके हैं। तो कहीं ना कहीं मुकाबला टक्कर का है, लेकिन वरळी के लोग क्या सोचते हैं, उनके मुताबिक असली और नकली Shiv Sena कौन है, ये हम वरळी के लोगों से ही आज जानेंगे।
उसके बाद आदित्य जी ठाकरे होते थे। हमारे इधर लोकप्रिय आमदार सुनल सुनील जी शिंदे है। ये बहुत बड़े कि वो ऐसे आमदार है कि रात को किसी की कोई भी दिक्कत होने दो वो पहले भाग दौड़ते हैं। मतलब ये Shiv Sena का मतलब ये है। और वो उनकी नाल है जो फैमिली से Shiv Sena की हर जितने भी बीडीडी में उतने से जुड़ गई है। तो ये बहुत अच्छा उनका मतलब ते हाँ।
शुक्रिया, आपने इतनी सारी जानकारी दी हमें। तो जैसा कि कहा जा रहा है कि बीडीडी चौल जो है वो Shiv Sena उद्धव बाला साहेब ठाकरे का गढ़ है और यहाँ पर सेंध लगा पाना जो है वो बड़ा मुश्किल होगा, बहुत ही चुनौतीपूर्ण होगा। और लोग हैं, उनसे बात करते हैं। मैम, आप भी यहीं पर रहती हैं, क्या लग रहा है इस बार क्या माहौल है?
यस। माहौल बहुत उथल पुथल चल रही है, पता नहीं।
उथल पुथल, तो किसकी तरफ उथल है, किसकी तरफ पुथल है?
हम्म दोनों तरफ है, भाजपा और Shiv Sena.
दोनों तरफ।
हाँ,
हाँ, तो क्या Aditya Thackeray ही इस बार भी आएंगे या लग रहा है इस बार मामला बदल सकता है?
यहाँ से तो चांसेस हैं अपना, लेकिन बाकी लोग और जगह से नहीं बता सकते हम।
हाँ, मिलिंद देवरा फिफ्टी फिफ्टी लग रहा है आपको।
हाँ, फिफ्टी फिफ्टी हो सकता है। हाँ हाँ।
मिलिंद देवरा कितना टफ दे सकते हैं?
अ, अभी फ़िलहाल तो उनके बारे में इतना मेरे को जानकारी नहीं है, लेकिन पुराने उनके पिताजी ने बहुत सारा ये किया है, तो उस हिसाब से अगर उनको जनता चॉइस करे तो बहुत अच्छी बात है।
संदीप देशपांडे एमएनएस से,
उनका नहीं, ना ना ना,
उनका ज़्यादा यहाँ पर नहीं, मतलब सीधे टक्कर जो है वो Shiv Sena वर्सेस Shiv Sena की है, एकनाथ शिंदे वर्सेस Uddhav Thackeray की टक्कर।
ठाकरे बस, बाकी और कुछ नहीं। मनसे वनसे कोई नहीं आएगा इधर से।
वोट काटेगा मन से,
मनसे थोड़ा बहुत, बहुत ज़्यादा नहीं।
बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा।
नहीं नहीं, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है इतना।
आप किसको देखना चाहती हैं?
हम तो भाजपा ही हैं।
आप भाजपा देखना चाहती हैं?
<laughs> भाजपा देखना चाहते हैं।
अच्छा,
आ, ये बीडी चाल का जो है पहले देवेंद्र फडणवीस ने शुरुआत किया था ना, और प्रोजेक्ट को 2026 तक 27 तक कंप्लीट करने वाले थे, लेकिन अभी ये लेट हो रहा है।
हाँ,
हाँ, और इसकी वजह से यहाँ के रहवासी को बहुत तकलीफ हो रही है।
तो लोग तो कह रहे हैं कि Aditya Thackeray ने शुरुआत की है,
क्या नहीं नहीं उन्होंने मतलब भूमि पूजन उन्होंने किया था, बाद में हाँ देवेंद्र जी ने किया, बाद में Aditya Thackeray आए तो इन्होंने फिर अपना ये किया, इनका नाम मतलब Uddhav Thackeray का सरकार हो गया, तो इसलिए इन्होंने किया।
देवेंद्र जी ने भूमि पूजन किया,
लेकिन अभी हमारा प्रोजेक्ट थोड़ा लेट हो रहा है और किसको कहाँ दे रहे हैं कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो हम लोग थोड़ा चिंतित हैं।
आप लोग चिंतित हैं।
हाँ, क्योंकि हम लोग फिफ्टी सिक्स वाले हैं <laughs> इधर सामने इस बिल्डिंग के हैं, तो बाकी लोगों को तो नंबर आ गया है और सब लोग को मिल गया है, लेकिन हम लोग को अभी ये है कि हमारा जगह कहाँ जाएगा, हम लोग कहाँ मिलेगा।
अच्छा, मतलब सबको सबको अभी तक वहाँ पर कंफर्म नहीं हुआ है।
और इसमें और दूसरी बात है कंफर्म नहीं हुआ है। और दूसरी बात ये है कि जब ये प्रोजेक्ट चालू होने वाला था तो बीस से बाईस माले का बोला था, बाद में इन्होंने चालीस माले का कर दिया।
हाँ,
इस वजह से यहाँ के लोग थोड़ा दुखी हैं, बहुत ज़्यादा, मतलब बड़ा कर दिया इन लोगों ने, थोड़ा सा हाँ, लंबा समय।
तो लंबा समय लग रहा है।
और दूसरी बात डर भी है अंदर लोगों को, मतलब कोई इतना अचानक से चालीस माले बिल्डिंग में ऐसा जाना पसंद नहीं है किसी किसी को।
अच्छा,
हाँ, तो इसलिए थोड़ा सा परेशान है।
Aditya Thackeray ने काम किया है यहाँ पर?
हाँ, वो तो करते हैं, वो तो उनका तो है, हाँ वो करते हैं, आते रहते हैं, उनको मैं देखती रहती हूँ।
और एकनाथ शिंदे
वो भी आते हैं, जब से उनका सरकार आया है तब तो उनको मैं देखती हूँ, आज रात के ढाई तीन बजे तक भी इधर आके मार्केट में अपना गणेश पूजा हो या कुछ भी हो, आते रहते हैं।
आते रहते हैं।
हाँ
तो हर कोई जो है उनकी नज़र जो है बीडीडी चौल पर है, बीडीडी चौल वालों की नज़र किस पर है?
हाँ, है है दोनों पार्टी। बीडी चावल वालों की है कि भाई जो भी हो लेकिन अच्छा काम करे हमारे लिए।
जो भी अच्छा काम करे।
हाँ, इसकी वजह से सरकार किसी की भी आए। <laughs>
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। और देखिए ये ये बीडीडी चौल है, यहाँ पर हर धर्म के हर आ, भाषा को बोलने वाले लोग यहाँ पर रहते हैं। और बीडीडी चौल अपने अलग वजह से रिडेवलपमेंट की जो आ, समस्या है उसकी वजह से हमेशा चर्चा में रहती है। कोई भी राजनीतिक दल जो है वो ये श्रेय लेना लेने में पीछे नहीं रहता कि बीडीडी चौल वालों के लिए रीडेवलपमेंट रीडेवलपमेंट का काम जो है वो वो लोग कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर आ, दिवाली आ, की तैयारियों में देखिए यहाँ पर सामान जो है वो चीज़ें बिक रही है। ये ये क्या क्या सब बिक रहा है बताइए ज़रा, समझाइए हमको।
ये बाजनी चकली है, ये अनारसा है, ये शंकरपाली है, बेसन लाडू, नानकटाई, ये शंकरपाली, पोहा, चूड़ा, टीका सेव
हाँ, हाँ, तो महाराष्ट्र में दिवाली में मतलब लोग जब घर पर आते हैं, मेहमान आते हैं, तो लोग ये सब खिलाते हैं।
खिलाते हैं। हाँ
हाँ, तो कैसा कैसा रिस्पॉन्स है लोग, क्योंकि तो घर पे बनाते हैं लोग।
हाँ, ग- जिसको टाइम नहीं मिलता वो लोग लेके जाते हैं।
तो देखिए ये ये सारी जो पकवान है, सारे जो स्नैक्स हैं, ये दिवाली के दिनों में महाराष्ट्र में मरा, मराठी जो लोग हैं वो अपने घरों में जो मेहमान आते हैं उनको इन्हीं सब चीज़ों से उनका स्वागत करते हैं, है ना। अब बताइए आपकी इस बार चुनावी माहौल क्या लग रहा है?
<laughs> मुझे उसका आइडिया नहीं है कुछ भी।
क्या यहाँ पर यहाँ पर कौन ज़्यादा काम किया है अब तक?
तक तो Shiv Sena का चल रहा था काम उधर।
Shiv Sena तो दो हैं,
<laughs> उनका ही चल रहा था काम।
कौन से Shiv Sena?
वो बान वाला
हाँ, Uddhav Thackeray कि एकनाथ शिंदे?
एकनाथ शिंदे।
एकनाथ शिंदे की Shiv Sena. अच्छा, तो ये बहुत लोग तो यहाँ पर बता रहे हैं कि Uddhav Thackeray और Aditya Thackeray का माहौल जो है वो बढ़िया है यहाँ पर।
वो अभी अपन को पता नहीं, खाली एकनाथ शिंदे <laughs> मालूम है बस।
तो मिलिंद देवरा आएंगे कि Aditya Thackeray आएंगे?
बाकी अभी वो किसके बारे में क्या बोलने का समझ में नहीं आते।
आ, आप आप किसको सपोर्ट करते हो? हाँ,
अभी दोनों भी अच्छे हैं, दोनों के बारे में कुछ बोल बोल नहीं सकते हैं।
आखिरी में फैसला ले लेंगे एकदम, हाँ, गुपचुप में।
<laughs> वैसे ही।
देखिए ये आ, ये लोग हैं, आ, आ, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो अपना पत्ता अभी तक खोलना नहीं चाहते, बताना नहीं चाहते कि उनके मन में क्या है। कुछ बुजुर्ग हैं, उनसे बात करते हैं। अंकल क्या कर रहे हैं आप? हाँ, आइए भैया यहाँ पे आइए ना, एक मिनट बात करेंगे आपसे। देखिए ये बीडीडी चौल है, यहाँ पर हर तरफ आप देखिए ये आ, माहौल देखिए किस तरह दिवाली का माहौल बना हुआ है। आ, बहुत बड़ा ये इलाका है, आ, करीब चालीस हज़ार लोग जो हैं वो यहाँ पर रहते हैं। और हमने यहाँ के लोगों से जाना कि उनके मन में क्या है। बहुत से लोग जो हैं वो अभी भी कंफ्यूज हैं कि उन्हें किसका साथ देना चाहिए। बहुत से लोग खुलकर बात कर रहे हैं कि Aditya Thackeray जो हैं वो उनकी पसंद है, लेकिन हर कोई ये ज़रूर कह रहा है कि मिलिंद देवरा के आने से ये मुकाबला जो है वो पिछली बार की तरह आसान नहीं होगा। मुकाबला इस बार Varali विधानसभा क्षेत्र में काफ़ी टक्कर का होने जा रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट कामेश हल्दे के साथ पंकज मिश्रा, न्यूज़ नेशन, मुंबई।